Hello everyone, my name is Tanushree and I am welcoming you to all my channel Creative Tanushree और मेरे इस channel में आप सभी को बहुत बहुत शभागत है Friends, I believe you are doing all very well आज का जो topic है Friends, वो है WhatsApp application के एक बहुत ही important settings के बारे में अब वो जो important settings क्या है उसके लिए मैं थोरस आपको दो-तीन line में shortly बता देती हूँ बात यह है कि जब भी हम WhatsApp में group के अंदर हो या individually हो किसी को हम videos भेजते हैं, share करते हैं या audio share करते हैं या picture share करते हैं Parallely कोई person आपको आखिर video, audio या image या documents जो भी share करता है आपके mobile memory धीरे-धीरे भर जाता है या आखिर आप वो memory external drive में भी save करके रखोगे तो वो भी धीरे-धीरे भर जाएगा और फिर हम क्या करते हैं फिर हम लोगों के पास जब time होता है तब हम unimportant या important जो भी हो हम select करके उनको delete कर देते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हमारे mobile memory ज़्यादा भर जाता है तो RAM slow हो जाता है या फिर हम हमारे जो mobile की जो space है वो कम हो जाता है and hang करता है कभी-कभी mobile तो इतना hang करता है कि क्या बता है तो यह experience को जरसे खतम करने के लिए मतलब जरसे खतम करने के लिए तो बहुत सारे options हैं लेकिन ये WhatsApp के अंदर ही एक important settings है वो settings को आखिरा थोरा सा change कर दोगे तो आपको बार-बार आपका जो unimportant data है वो delete नहीं करना पड़ेगा इसके लिए मैं आपको लेके जा रही हूँ WhatsApp में WhatsApp में मैं अपने मामी के interface में आ गई अब वो यह जो settings में आपको दिखाने वाली हूँ वो settings आप अपने group में भी कर सकते हो या single single किसी को भी कर सकते हो तो मैं पहले मामी के जो interface में आ गई फिर मैं three dots में जा रही हूँ three dots में जाके यहाँ पे जो view contacts है वहाँ पे मैंने click किया click करने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ यहाँ पे जो third option है media visibility यहाँ पे भी मैं click किया अब विडिया विजिबिलिटी क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि यहां पर लिखा है default yes मतलब जो मामी जो मेरे को pictures भेजेगी मामी जो मेरे को भेजती है मामी मेरे को pictures भेजती है या audio भेजती है या videos जो भी भेजती है और या आखिर मैं external drive select किया हूँ तो वहाँ पे भी save हो जाता है moral of the story यह है कि save हो जाता है मेरे mobile में तो दिन प्रति दिन जब भी किसी का भी आपका जादा picture save हो जाता है या audios, videos, unimportant हो या important save हो जाता है तो mobile का memory तो धीरे-धीरे कम होते जाता है तो उसी problem को जर से निकालने के लिए आप simply इसको यहाँ पे no कर दो no करके okay कर दो अब no करके जब भी आप okay कर दोगे क्या होगा मतलब कुछ भी नहीं होगा जो person आपको message भेजती है आपको audios भेजती है, videos भेजती है या pictures भेजती है, as usual वो सब कुछ कर पाएगी लेकिन उसके बदले में आपका mobile के जो memory है वो free रहेगा और वो free रहने के बाद भी आपको individually delete करने की कोई ज़रूरत नहीं होगा क्योंकि वो तो आपके mobile में save नहीं होगा आपने तो save का option बंद करके रखा और वो same चीज, मतलब अखिर कोई आपको message किया आपको videos भेजा, आपको audios भेजा, आपको pictures भेजा वो same चीज आप दूसरे तीसरे को share भी कर सकते हो और इससे आपका mobile में memory का कोई problem नहीं रहेगा और फिर just data खरच होगा, ऐसे ही होगा तो इसके लिए मैंने आपको बता दिया, फिर मैं back में गई, back में जाके मैं single करके मैं आपको बता दिया, आप group के बारे में देखते हैं group में भी आप ऐसी settings कर सकते हो, क्योंकि group में भी बहुत सारे लोग है जो videos डालते हैं, pictures डालते हैं, और आपके mobile में आ जाता है आप थोड़ा सा follow करो, या देखो, minorly, यहाँ पे जो group info है, इस group info पे आपको click करना पड़ेगा और जब याप group info पे click करोगे, तब यहाँ पे आ जाएगा, media visibility, media visibility जब भी आप click करोगे, तब यहाँ पे same interface आजाएगा, जैसे मैंने आपको पहले समझाया था, फिर आप चाते हो कि नहीं group, यह group बहुत important है, इसका हर एक videos मेरे mobile में रहना चाहिए, या हर एक videos मेरे mobile के memory में रखनी चाहिए, तो फिर आप yes करके रखना, आप चाते हो कि नहीं बापरे, मेरे mobile तो भर जाएगा, मेर आप no करके रखना, no करके आप okay कर देना, तो फिर क्या होगा कि आपके group के अंदर जितने सारे members है, वो thousand times आपको हो, या group में हो, videos डाले, या pictures upload करे, जो भी करे, सब रहेगा, लेकिन आपके mobile के memory में वो store नहीं ही रहेगा, लेकिन individually वो आप सब को share भी कर सकते हो, तो यह रहा, आज का topic, आज का discussion, I believe कि यह बहुत important एक settings है, जो अब मैंने आपको बताया, आखिर आपको useful लगा, तो please इस channel को like कर देना, subscribe कर देना,